हाँ तो भई क्या हाल चाल सबसे पहले राम राम जी सबको तो आज का जो वीडियो है ना काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है आज के इस वाली वीडियो में अपन बात करने वाले हैं टाटा नैक्सोन फेसलिफ के बारे में यह जो गाड़ी है हाल फिलाल काफी अच्छा प गां बात रहें जिशंफ कर लेते हैं और पब बात कर लेते हैं तो आपको जो gene도 लाइट है क्योंकि हैं हाल फिलाल वैन्यू आती है उस में भाइट है उस टाइप के आपको इस गाड़ी में यह एक वाईपर का आप साइट प्लेस है पर अब जो वाईपर आने वाला है वोई स्पोईलर में प्लेस होगा जो जिसे कि आपको जो है रेंज डोवर या जगुवान में फीचर आता है उस टाइप का फीचर आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है आपको जो है इस गाड़ी में देखने हो जाएगा तो आपको जो एड़ास का सेंसर देखने को मिलने वाला है और वह ही पूरी घाड़ी में एले डी होने वाला वाला हो अल वो अब हट जाएगी बेसिकली तो आपको जो है LED देखने को मिलने वाली और अब जो इसका format है split format में रहने वाला है आपको पूरी daytime ring DRL पूरे bonnet के through running होती भी देखने को मिलने वाली है अब दोस्तों आपना आया ते इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ तो इंटीरियर में काफी बढ़िया बढ़िया changes आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है आपको जो है नया instrument cluster देखने को मिलने वाला है और आज जैसा मैं आपको बताईजी आपको जो है इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है अब दोस्तों आपको जो है इस गाड़ी में पेड पर इस पीकर भी नजार आ रहा होगा आपको बढ़िया साउंड सिस्टम भी आपको इस गाड़ी में को मिलने वाला है यह डिजिटाल लाए पर यह वाला यह वाला इकने को मिलने वाले हैं और अब दोस्तों बात कर ले तो इस गाड़ीकी देखने को मिलने वाला है हाल फिलाल जो सफारी में आया है एक्सपेक्टेड है कि भाई उसी टाइप का आपको जो है इन्फोटेन्मेंट डिस्प्ले आपको देखने को मिलने वाला है और एडास आपको में अब इंट्रेड्यूस हो जाएगा डिजी टोन इस्टूमन क्लेश्टर जिसे बने बताई दी एलेक्ट्रोनिक सीट वेंटिलेशन मिलने वाला है आपको जो है ए 라प्स अब्स इस गारशकेंल भी देखने को मिलने वाला है तेनगों के आपको बहले है 1.5 लिटर का लिजर्ब इंजन देंगेंगेंगे 1.2 लिटर का टर्बो पेट्रोल इंजन देखने को मिलने वाला है और दोनों ऑटमेटिक और मैन्योर के साथ पेर होने वाले हैं अब दोस्तों फाइनल ले आ जाते हैं अपनी इस गाड़ी के लॉंच डेट के बारे में कब तक यह गाड़ी लॉंच हो जाएगी लॉंच की ब